नमस्कार, News World India देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ सृष्टि राय। Bulletin की शुरुआत करते हैं chhattisgarh की बड़ी खबरों के साथ, जहां कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने केंद्रीय चुनाव समिति का गठन कर दिया है। 16 सदस्यों वाली सीआईसी में chhattisgarh सरकार के डिप्टी सीएम टीएस सिंहदेव का नाम भी है। टीएस सिंहदेव अलग chhattisgarh राज्य के इतिहास में कांग्रेस के ऐसे पहले नेता बन गए हैं जिसे पार्टी की सीईसी में शामिल किया गया है। इसी के साथ सीईसी में सिंहदेव के नाम को लेकर की सबसे अधिक चर्चा हो रही है। रायपुर में ईडी ने मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के राजनीतिक सलाहकार विनोद वर्मा के बाद उनके बेटों और बहनोई के साथ भी पूछताछ किया गया। इसके साथ ही विनोद वर्मा बुधवार को खुद अपने बेटे पुनर्वसु तथागत और बहनोई तुकेंद्र वर्मा को साथ लेकर राजनीति के पुजारी पार्क इलाके में स्थित ईडी के दफ्तर पहुंचे हैं। उन्होंने बताया कि गुरुवार को उनकी पत्नी को भी बुलाया गया है और वो उन्हें लेकर जाएंगे। इसके साथ ही शिवानंद नदी में भी बताया गया कि उनको लेकर के उनकी भाई और बहनोई के साथ ईडी के दफ्तर में पूछताछ हो सकती है। chhattisgarh के दुर्ग जिले में शिवनाथ नदी में मंगलवार देर रात पिकअप गिरने से महिला और 3 बच्चों सहित 5 लोगों की मौत हो गई। सूचना मिलने पर पहुंची पुलिस और एसडीआरएफ की टीम ने महिला सहित 4 लोगों को उनके शव को बरामद कर लिया है, लेकिन एक बच्ची का अभी तक कुछ पता नहीं चल सका है। खास बात यह है कि चालक के पिता ने महिला और बच्चों को पहचानने से इनकार कर दिया है। chhattisgarh के जगदलपुर में डोर टू डोर कचरा कलेक्शन करने वाली नई खरीदी गई गाड़ियों में मां दंतेश्वरी का तस्वीर लगा हुआ है। इसी के साथ अब इस मामले पर बवाल शुरू हो गया है और भाजपा ने इसे लेकर कांग्रेस की नगर और प्रदेश सरकार को घेरा है। निगम के नेता प्रतिपक्ष संजय पांडे ने कहा है कि सनातन का अपमान करना और सनातनियों की धार्मिक भावनाओं को आहत करना कांग्रेस का काम हो गया है, जिसे अब कोई भी बर्दाश्त नहीं करेगा। इस Bulletin में फिलहाल के लिए बस इतना ही। ऐसी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए News World India.